हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर मैं उपस्थित हूँ आप लोगों के बीच। सर्वप्रथम मेरी ओर से सुप्रभात। तो क्लास इलेवेंथ के लिए, कक्षा ग्यारहवीं के लिए आप लोगों के लिए आरोह पुस्तक से, आरोह पाठ्य पुस्तक से, काव्य खंड से पाठ संख्या एक, चैप्टर नंबर वन, कविता है कबीर जी का, हम तो एक एक करी जाना, संतो देखत जग बोराना। ये एक बहुत चर्चित कविता है, पद है और पिछले वीडियो में मैंने पद संख्या एक आप लोगों के बीच साझा किया था। आज हम लोग दूसरे पद के रूप में आज हम लोग चर्चा करेंगे और इसके बारे में इन पंक्तियों का अर्थ जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं कि इस पंक्तियों में कबीर जी क्या कहते हैं, कबीर जी क्या संदेश देना चाहते हैं, ईश्वर का जो रूप है उसके बारे में वो क्या बताते हैं, उनकी महिमा कैसी है, क्या होनी चाहिए, इनके बारे में वो आज बताते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग जानते हैं प्रथम पंक्ति क्या है इसमें। प्रथम पंक्ति है, संतो देखत जग बोराना, साच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। है ना, इन पंक्तियों के माध्यम से वो क्या कह रहे हैं कि संतो देखत जग बोराना, संतो, संतो का अर्थ है संत लोग जो होते हैं, सज्जन, देखत अर्थ है देखना, जग, जग का अर्थ है संसार, बौराना, बौराना का अर्थ होता है पागल होना। अर्थात इन पंक्तियों के माध्यम से कबीर जी कह रहे हैं कि इस संसार को क्या कर रहे हैं, कबीरदास सज्जनों को, संतों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि देखो यह संसार पागल हो गया है, बौरा गया है। क्यों, क्यों ऐसा वो कह रहे हैं? क्योंकि साच कहो तो मारन धावे, झूठे जग पतियाना। साच का अर्थ होता है सच्ची बातें, कहो मतलब कहना, मारन यानी मारना, धावे का अर्थ मारने दौड़ना, झूठे यानी झूठी बातें, जग पतियाना, पतियाना का अर्थ होता है विश्वास करना, बिलीव करना। तो इन पंक्तियों के माध्यम से वो कह रहे हैं कि कबीरदास सज्जनों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि देखो यह संसार पागल हो गया है। जो व्यक्ति सच्ची बातें कहता है, जो व्यक्ति सच्ची बातें बताता है, उसे या मारने के लिए दौड़ते हैं, तथा जो झूठ बोलता है, जो झूठी बातें कहता है, उस पर या विश्वास कर लेते हैं, बिलीव कर लेते हैं, पतिया लेते हैं। है ना, वो संसार के लोगों को संबोधित कर रहे हैं कि संसार के लोग, इस दुनिया के लोग, समाज के लोग ऐसे भी हैं जो झूठी बातों पर विश्वास कर लेते हैं और सच्ची बातों पर लोगों को मारने के लिए दौड़ते हैं। ठीक है, अब हम लोग आगे अंतिम पंक्तियों बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगली पंक्तियां हैं, अगली पंक्तियां है, नेमी देखा धर्मी देखा, है ना, नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे स्नाना, आतम मारी पख नाही पूजे उनमें कछु नहीं ज्ञाना। ठीक है, तो इन पंक्तियों के माध्यम से वो क्या कह रहे हैं कि नेमी, नेमी का अर्थ होता है नियमों का पालन करने वाला, जो नियम का पालन करते हैं, जो नियम का पालन यानी पूजा पाठ करना, नमाज अदा करना, यानी जो भक्ति आराधना है ईश्वर के प्रति वैसा कार्य करते हैं, उन्हें कहते हैं नेमी, अर्थात नियमों का पालन करने वाला। तो कबीर इन पंक्तियों के माध्यम से संबोधित कर रहे हैं समाज के मनुष्य के लोगों को, मनुष्य को संबोधित कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं कि कवि इसमें दोनों धर्मों के लोगों को बात, बारे में बातें कर रहा है, चाहे वो हिंदू धर्म हो चाहे वो मुस्लिम धर्म हो। वो कह रहे हैं कि हिंदुओं के बारे में बताता है कि ऐसे लोग बहुत हैं जो नियमों का पालन करते हैं तथा धर्म के अनुसार अनुष्ठान आदि करते हैं, धर्म के अनुसार अनुष्ठान आदि करते हैं। ठीक है, फिर क्या कह रहे हैं, बहुत देखे पीर औलिया पढ़े किताब कुरान, है ना। फिर वो क्या कह रहे हैं, परंतु उन्होंने कुछ भी ज्ञान प्राप्त नहीं किया। अब वो मुसलमानों के विषय में कबीर बताते हैं कि उन्होंने बहुतों यानी बहुत सारे ऐसे पीर औलिया देखे हैं जो कुरान का नियमित पाठ करते हैं, कुरान को पढ़ते हैं, ठीक है, कुरान का नियमित पाठ करते हैं, किंतु आस कै मुरीद तदबीर बतावे उनमें वही जो ज्ञाना, कै मुरीद तदबीर बतावे उनमें वह जो ज्ञाना। तो वो क्या कह रहे हैं, मुरीद, मुरीद का अर्थ क्या होता है, मुरीद का अर्थ होता है जो मुरीद होते हैं यानी शिष्य, ठीक है, एक गुरु होते हैं एक शिष्य होते हैं, यानी जिस गुरु के हम शिष्य हैं उसे कहते हैं मुरीद हो जाना। ठीक है, एक शब्द है यहाँ पर तदबीर, तदबीर का अर्थ है उपाय, उपाय ढूंढना। ठीक है, अब वो इन पंक्तियों के माध्यम से कह रहे हैं कि उन्होंने अपने शिष्य को तरह तरह के उपाय बताते हैं। जो बड़े लोग होते हैं, जो, जो ज्ञान रखते हैं, जो ईश्वर का पाठ करते हैं, वे अपने शिष्यों को तरह तरह के उपाय बताते हैं, जबकि ऐसे पाखंडी स्वयं खुदा के बारे में नहीं जानते हैं। ऐसे पाखंडी लोग जो होते हैं खुद खुदा के सच्चाई के बारे में नहीं जानते हैं। आसन मारी ढीम धरी बैठे मन में बहुत गुमाना, आसन मारी ढीम धरी बैठे मन में बहुत गुमाना। आसन यानी आसन लगा देना, यानी स्थान ग्रहण करके बैठ जाना। ढीम धरी अर्थात घमंड करके, गुमाना का अर्थ घमंड। ठीक है, अब वो इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कह रहे हैं कि ऐसे ढोंगी लोग क्या करते हैं, आसन लगाकर बैठ जाते हैं और वो अपने आप को एक अहंकार धारण कर लेते हैं और उनके मन में बहुत घमंड भरा हुआ रहता है।
पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्व भुलाना। पीपर, पीपर का अर्थ है पीपल का पेड़। जो पीपल का पेड़ होता है, जो हिंदू धर्म में लोग उनकी पूजा भी करते हैं, है ना, उसे कहते हैं पीपल। अब वो क्या कह रहे हैं इन पंक्तियों के माध्यम से कि लोग पीपल पत्थर को पूजने लगे हैं। हिंदू धर्म में पत्थर को पूजते हैं, पेड़ वृक्ष को भी पूजन करते हैं। वे तीर्थ यात्रा आदि करके गर्व का अनुभव करते हैं। क्यों गर्व का अनुभव करते हैं? कि हम लोगों ने तीर्थ यात्रा कर ली है, सच्ची आराधना कर ली है, ईश्वर के समीप चले गए हैं, है ना, अब हम लोगों के सारे पाप जो है वो धुल गए हैं, ऐसा लोग मानने लगते हैं। ऐसा लोगों को भ्रम हो जाता है, घमंड हो जाता है। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे क्या है? टोपी पहिरे माला पहिरे छाप तिलक अनुमाना। टोपी यानी टोपी पहनना, जो धर्म के लोग होते हैं, जो धर्म की बातें बताते हैं, टोपी पहनते हैं, माला धारण करते हैं, है ना, और तिलक लगाते हैं और बहुत सारे बातें जो है वो उपदेश देते रहते हैं। तो वो क्या कह रहे हैं कबीरदास कि बहुत सारे लोग जो होते हैं, कुछ लोग टोपी पहनते हैं, माला धारण करते हैं, माथे पर तिलक लगाते हैं तथा शरीर पर छाप बनाते हैं कि हम ईश्वर के बहुत बड़े परम भक्त हैं। ठीक है, उसके बाद कह रहे हैं कि साखी शब्द ही गावत भूले, आत्म खबरी न जाना। क्या कह रहे हैं कि वे साखी का शब्द को गाना भूल गए हैं तथा अपनी आत्मा के रहस्य को नहीं जानते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से वो क्या कह रहे हैं कि कबीर कह रहे हैं कि वे साखी को, अर्थात वैसे लोग जो साखी को अर्थात साखी के शब्दों को गाना भूल गए हैं, यानी ईश्वर के बारे में, ईश्वर की जो वास्तविकता है उसको भूल गए हैं तथा अपने आत्मा के रहस्य को नहीं जानते हैं कि हमारे अंदर क्या है, ईश्वर क्या है, ईश्वर का रूप क्या है, उसके बारे में लोग नहीं जानते हैं। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना। इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कह रहे हैं कि हिंदू कहता है, हिंदू धर्म के लोग, कि मेरा राम ही सबसे प्यारा है, दूसरे धर्म को वो अच्छा नहीं मानते हैं। अर्थात तुर्क कहे, तुर्क का अर्थ है मुस्लिम, मुसलमान, अर्थात मुस्लिम धर्म के लोग कहते हैं कि मेरा रहीम ही सबसे अच्छा है। यानी अपने अपने धर्म को सभी सर्वश्रेष्ठ समझते हैं। ठीक है, फिर वो क्या कह रहे हैं, आपस में दो लड़ी लड़ी मुए, मर्म न काहू जाना। आपस में अर्थात दोनों धर्मों के लोग आपस में लड़ लड़ कर मर जाते हैं, किंतु जो वास्तविकता है मर्म यानी रहस्य, जो ईश्वर का रहस्य है, ईश्वर के बारे में, उसके बारे में कहू नहीं जाना, अर्थात कोई नहीं जानता है, बल्कि आपस में लड़ झगड़ करके मर जाते हैं। ठीक है, घर घर मंत्र देत फिरत है महिमा के अभिमाना। घर घर मंत्र देत, अर्थात जो ईश्वर के लोग होते हैं, जो पाखंडी लोग होते हैं, वह ईश्वर के बारे में घर घर घूम घूम कर मंत्र देते फिरते रहते हैं। उन्हें सांसारिक माया का बहुत अभिमान है कि हम लोग ईश्वर के परम भक्त हैं, वस्त्र धारण कर लिए, वेशभूषा पहन लिए और ऐसा प्रतीत होता है, लगता है बहुत बड़े हम भक्त हैं, ज्ञानी हैं ईश्वर के। ठीक है। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े, अंत काल पछिताना, कहे कबीर सुनो हो संतो, ये सब धन बुलाना। फिर वो इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कह रहे हैं कि गुरु व शिष्य सब अज्ञान में डूबे हुए हैं, यानी गुरु को भी ज्ञान नहीं है और शिष्य को भी ज्ञान नहीं है, दोनों अज्ञान में डूबे हुए हैं, दोनों अंधकार में। इन सबको अंतकाल में पछताना पड़ेगा। पछताना का अर्थ है पछताना, है ना। कहे कभी सुनो हो संतो, ये सब मर्म भुलाना। फिर वो कह रहे हैं सज्जन लोगों को, इस संसार के लोगों को, हे सज्जन, हे स-, हे संसार के लोग, सुनो भाई सुनो, क्योंकि ये सब जो मर्म है, ये सब जो बातें हैं, जो रहस्य है, इसको एक न एक दिन भुलाना पड़ेगा, तब जाकर आप ईश्वर के करीब समीप जा पाओगे। ठीक है। अंतिम पंक्तियां है, केती कहो कहा नहीं माने, केती कहो कहा नहीं माने, सहजे सहज समाना। फिर वो क्या कह रहे हैं, केतिक, केतिक का क्या अर्थ है, केतिक का अर्थ है कहाँ तक कहूँ, केतिक कहाँ अर्थात कहाँ तक कहूँ, सहजे, सहजे का अर्थ है सहज रूप, समाना, समाना का अर्थ है लीन होना, मशगूल होना। फिर वो कह रहे हैं कि मैं ईश्वर की भक्ति के बारे में कहाँ तक कहूँ, कहाँ तक बताऊं, है ना। अर्थात सच्चे मन से, सच्चे हृदय से जो ईश्वर को पूजता है वही सच्चा साधक होता है, उसे ही सच्चे ईश्वर की प्राप्ति होती है, क्योंकि सच्ची भक्ति में आपको लीन होना पड़ेगा, समाना पड़ेगा, और वो सहज रूप से होना चाहिए, स्वाभाविक रूप से होना चाहिए। ठीक है, तब जाकर आपको ईश्वर की प्राप्ति होगी, तब जाकर आप ईश्वर के करीब जा पाओगे। ठीक है, तो ये रहा दूसरे पद का व्याख्या जो मैंने एक एक पंक्तियों के माध्यम से आप लोगों को साझा किया है। ठीक है, तो प्रथम पद हो गया, द्वितीय पद हो गया, ये प्रथम और द्वितीय दो ही पद है इसमें। ठीक है, फिर नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में मैं आगे के बारे में कुछ विस्तार रूप से चर्चा करूंगा। तो फिलहाल मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।